तो पिछली वीडियो आपने देखियोगी कि अभी हम लोग है रोडू में रोडू से हम आज कहा जाने वाले याद है चांसल पास और उससे आगे दो गाउं है वहाँ भी जाने की कोशिश करेंगे लेकिन वहाँ पे वीडियो देखी कि ओफ रोडिंग है तो देखते हैं अग ठाषी चले डू करो किशू क्रिवा फिर देखते हैं तो इसको भागशने करने बाइब दिंग हां किशू करें का गजाना फिर दैख। पुद्धार नीपड़ती है फिर रोती है ये रात को बैठा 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 चलो चलो उठाओ क्यों रखा बढ़ा उठाओ उठाओ भई मामा अब तो इसको भागने की लगी है रूम में बैठी है बहुर आ जाती है रूम में यह च्यालो दोस्तों पैकिंग हमारी हो गई है आदा समान गाड़ी में में रखके आया हूं बस यह दो बैग बचते हैं रूम कुछ ऐसा था नॉर्मल सा रूम था आठ सोर नहीं छोड़ रहा अभी तक भी देखिए हालत खराब है दूली दूल उड़ रही आगे पूरी गाड़ी मैंने कली वाश करी थी और इसा के वाली गाड़ी काल देखो वैसी होने वाली है मेरी अभी दबारा से तो चलो कोई बात नी एक बार तो जा नहीं है चांसल जाके आते हैं कंप्लीट करके आते हैं फिर दवारा तो शायद ही मैं आऊं कभी साइड कि एक तो यह कोने में पड़ता है एंड पॉइंट है ऐसा इससे अच्छा आप चित्कूल चले जाओ कितना सुंदर है वह भी कोने में साइड में है अलग रोड से जाना पड़ता है उसी र रोड और नदी देखिए सामने बिलकुल एक साथ है किनारे पर हम पहुंच गए है यहां पर नदी टच हो रही है बिलकुल यह है पबर नदी आगे बढ़ना है हमें रोड बिलकुल पतला है और ट्राफिक बहुत जादा इस रोड में पता नहीं क्यों इतना जादा ही तो यहां पर एक चीज़ नोटिस की कि यहां पर जो एपफल यह या जो इदर की पहाड़ियां और नदी यहां पर बहुत अच्छा sir लस्टय और यहां तो यहां पर स्टे करने का मज़ा था यहां पर है नजारा अभी हम चड़ गाओं पहुंचने वाले हैं और हमें ब्रेकफास्ट का कोई आप्षिन नहीं मिला भी तक क्योंकि गाओं एरिया है रास्ते में टूरिस्ट है नहीं कोई भी तो देखते हैं चड़ गाओं में है होमस्टे होटल कैम्प साइट्स पगे र प्रेंगे हम आज फिर वाओ यार यार इस नदी के साथ बहुत तकड़ा नजार आ रहा देखो है ओई होई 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 हम मनाली वाली फील है रोड नी है पर मनाली वाला है बहुत प्यारा भी नजार आए के साथ टी फाइनली है घाबा टीकरी में यह नहीं ञार यहां थाप यह नहीं सीधा और इस यह जा रहे फैन्थज़ को प्रांठाक होई है काफी क्ष estas हाथ में है कडी कड़ी के साधा स्वाद लगा है साथ में है उडत की दाल खाना हो गया ब्रेकफास्ट और बढ़ रहे हैं यहां से यह देखिए भाई राइट साइड वाला रोड लेना है रोड पर तो लगे हुए साइन बोर्ड बढ़िया प्रॉपर और कोई दिक्कत होती है तो लोकल से पूछ सकते हो दस किलोमेटर तक रोड अच्छा रहेगा यह उसके बाद जो है रोड आ जाएगा खराब कवार यहां से है 71 डोड रहा है 49 अगर यह दो गाउं भी अगर गुमने हैं तो क्योंकि लास्ट गाउं आई यह कवार करके बहुत खुबसूरत गाउं है यार हमने वहां नीच्चे पुल के पास किया ब्रेकफास्ट और यह है टिकरी गाउं बहुत सुन्दर है और बीच में देखो मंदिर तो यहां पे न यही है गाउं मैं मतलब ही मांचल में मैक्सिम गाउं होगा गाउं के पास बीच में मंदिर होगा और इसके उपर भी गाउं है यह देखो उपर भी गाउं है उपर भी काफी सुन्दर गाउं दिख रहा है तो बहुत प्यारी प्यारी जगाए है इस तौरफ देखो कितने सारे घर है पूरा एरिया मतलब है इसलिए रोड में ट्रैफिक है क्योंकि बहुत बड़े बड़े गाउं है आगे तो लोग आते जाते रहते हैं जी तो सामने वाला बाकी लग जाएगा पता अरे भाईया 20 किलो मिटर कैसे निगलेंगे एक ओफ रोडिंग होती है वो जो शिकारी माता में और उदर थी कमरून आग में उसमें ऐसे बंप्स नहीं है देखो पत्थर है ना इसमें कंटीनिवस अब इसका मस्त नीद आईगी तो अभी बोड देखा मैंने यहां से कवार है 60 किलो मिटर और यही रोड है डोडरा है होगा शायद 40-45 तो इतना दूर इसी रोड से जाना और फिर वहां से वापिस आना 120-30 किलो मिटर पता नहीं वहीं जो जाते हैं अगर वहां स्टे करना ह पर तो चलो ठीक है एक दिन राजट हो जाएगा एपल देखो यार पेट में कितने सारे फेल लगे हैं तोड़ रहे हैं अभी यहां का एपल काफी लेट है ना बहुत लेट जा रहा है यहां का YAPAL और बोरियों में भरके जा रहा यार पता नहीं क्या सिस्टम है एक हमने के मांगा नीन से डेस्ट करा है अधा हो जी कैसा होता यहां का YAPAL बहुत ही प्यारा सब विव आया है इतनी देर तो जंगल के बीचो बीच सही आ रहे थे और रोड यार रोड देखो आप पूरी दर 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 आलत ही खराब हो गई है अभी तक तो बिलकुल भी वर्थिट नहीं लग रहा है यहां आना क्योंकि बहुत खराब रोड है रोडू के बाद ही रोड जो पक्का था वो भी पूरा टूटा हुआ है और सिंगल ले सेंस ट्रैफिक सेंस लोगों का बड़ा बेकार है तो यह देखिए अभी अभी बस निकली है यहां से कवार्ड ओडरा रोडू तो भाई बस भी लगी हुई है क्योंकि गाउं है यार आगे और टाटा सुमोज चल रही है उसमें जो है लोग आ जा रहे हैं और कुछ बस में जा रहे हैं तो भाई यह बस वाला ही जानता हो गया यह 30-40-40 किलो मेटर 60 किलो मेटर कच्चा रोड है 60 किलो मेटर और फिर कच्चा एक अलग चीज होती है यह ऐसा रोड है कि दिल देहला दें अंदर सब कुछ इला देता है तो पता ही नहीं बाई कैसे चलते हैं यह सुमो चलते हैं कि या तो वो खश्मीर की तरफ निकल जाता है या मनाली की तरफ लेकिन यहाँ यहीं से जाना है एक बहुत अच्छी चीज हमें दिखी है यह की कुडादान बनाया है और उसमें भी देखो गलास अलग प्लास्टिक अलग और या कि क्यांए पेपर रभ्यों ने ठीक है दारूपी के अपना इधर रख दो कि कच्रे वाली गाड़ी आएगी वो खुद उठा लेगी कच्रा यह बहुत अच्छा इनिसेटिव लगा मुझे पहाडों में हर टॉप के उपर ऐसा होना चाहिए तब ही साफ सुत्रा रहेगा और यह मौलमौस पहु जहाँ बैठे हो वही हैंक सकते हो अपना मेटीरियल कच्रा मतलब और मैं क्या बता रहा था जिसको ओफ रोडिंग करना पसंद नहीं है उसके लिए तो बिल्कुल नहीं है दो चार साल रुक जाओ क्यूंकि काम चल रहा है रोड का पक्का बन जाएगा फिर आ सकते हो और अ ड्राइव करने का मजा लेना चाहते हैं तो वह आ सकते हैं और इससे ज्यादा सुन्दर मुझे वह पहाड लग रहे हैं पर वह है कि वह देखने के लिए हैं उनके उपर जा नहीं सकते हैं यह शिवी का तीसरा पास है और सबसे हाइस्ट है है ना शिवी बताओ 14830 फीट है शायद यह कुछ बोल रहे है 12,000 है पता नहीं अगर 12 होगा तो फिर तो कम है क्योंकि हमने शिवी ने पहले किया है साच पास जो 12,500 के गरीब है उसके बाद किया है कुंजम वह भी 12,000 कुछ है तो अगर यह 14,830 है तो फिर यह सबसे हाइस्ट है और तीसरा पास है शिवी क पानी बहुत है कहीं भी बैठ के अपने आप पिकनिक बना सकते हो बस मुझे ना वह वाले जो माउंटेंज है एक बार जूम करके दिखाता हूं आपको यह देखो यह देखो इतने प्यारे दिख रहे हैं यह हर कुकु ने कुछ बताया मुझे बरफ का पार्ट देखी नही से मुझे हराय लिए वॉल्कुल यही नहीं है नहीं आया नहीं आया यह बरफ का पार्ड को बनागल यह 24 कोई है न न इस पहाद से पीछे वाली कोई चोट दिखरी आ यह मतलब बहौत स्टलेग हैं यह वाले पहाड यह लिए रिया बड़े हैं इन में अपने आप में देखो उपर जैसे मैदान जैसा देखो यह इस एरिया में बंदा पैदल चलने लगे तो कही दिन बीट जाएंगे न यहां पर एक मंदिर देखा मुझे नीचे पत्थरों का मंदिर जैसा बना रखाए हो देखो टॉप में ऐसे मंदिर होते हैं अक्सर और अभी तो वहां पर है टॉप सामने जहां यहाते हैं वहां तक इतना आ गए हैं तो क्योंकि वहां से न परे वाली साइड का वी दिखेग वैसे हम अल्मॉस्ट टॉप में पहुंच गए हैं यहां टॉप में जो रोड है वो नीचे से अच्छा है नीचे जो है रोड की आलत बहुत खराब थी यहां पर ऐसा है कि एक बराबर वो लगे हो हैं पत्थर जैसा साच पास है वैसा है रोड बिलकुल पत्थर ऐसे लगा कॉल आ सकते हैं अच्छी भाग रहा है गाड़ी यही फाइनली फाइनली शीवी हम पहुंच गए टॉप में यही यहीज़ी यह कर दिखाया कम वगी तुदू पापा वने तुदू टूदू हम पहुंच गए टॉप में यहीज़ी हम चंसल पास से बहुत देर से हैं लेकि जो एक्जेक्ट जो टॉप है वो रहा ये भाई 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 मज़ा आगया भाई सरुताल सरुताल जगाए के ये लिखा है पीछे चांसल पाफ हाइट नहीं मेंशन किया इसकी फ़दा नहीं क्यों यहाँ पर कोई सरुताल पास फीलिंग आरी है कि बहुत ज़़ादा टॉप में और बहुत ज़़ादा ठंडी फीलिंग आरी है इधर बहुत ठंडी हवा है सूखी सी ठंड है और वो उधर सामने कुछ तो है टावर के पास गाडियां इधर ज़्यादा है नहीं लेकिन यार एक दुकान तो होनी चीए थी क्योंकि छोटी-मोटी जगा में भी जैसे हम राजगुंदा जाते हैं तो वहाँ से कोई नहीं जाता है फिर भी बीच में चैना आता है वहाँ पे भी दुकाने है मतलब कम से कम एक चाय की दुकान तो हो चाय मैंगी बंदे को भूक लगी हो इतने टॉप में आके इतने जादा ओफ रोडिंग करके तो दिक्कत है तो इसलिए हमेशा आप याद रखना अगर आप चांसल पास आ रहे हो तो अपना खाने का समान अपने साथ जरूर लेके आना क्योंकि यहाँ पर देखो आपको कुछ नहीं मिलेगा और गाड़ी के बारे मैं बता दूँ गाड़ी देखो यह नई वाली सेंट्रो है अराम से आ गई है कहीं निच्चे थोड़ी बहुत लगने का डर तो था लेकिन कुछ नहीं है पहुंचा देते बंदे और अल्टो तो as usual यहाँ पर चली है खाफी अल्टो देखी मुझे बाकि अपने गाड़ी को तो कोई इशू है ही नहीं क्योंकि यह तो उंची गाड़ी है सुमो का तो यह रोड़ी है सुमो का और बस वालों का बाकि यहाँ यहाँ पर मिडोज है बहुत सुन्दर सुन्दर मेडोज बड़ी बड़ी मेडोज जैसे हम यहाँ पर पहुंचे तो मेरा थोड़ा सा point of view चेंज हुआ कि ठीक है कम से कम एक बार तो बंदे को आना ही चीए बार बार आने लाइक जगा है नहीं क्योंकि सिर्फ यह चांसल पास है जो सबसे सुन्दर लगा मुझे बागी इसके बाद जो नीचे गाउं है उनकी मैंने वीडियोस देखी है वो इतने बहुत जादा सुन्दर गाउं नहीं है मतलब गाउं है बिल्कुल ऐसे जैसे पहाड दिख रहा है सामने पहाड में है देखने लाग कुछ नहीं है बस गाउं है घर है, मंदिर है जैसे रोडू में पीछे नीचे मैंने आपको गाउं दिखाए थे रास्ते में वैसे गाउं है तो वहाँ जाने का फाइदा तब है जैसे आज हमें वहाँ निकलना हो जो कवार यहां से आभी भी साइज 40-42 किलोमेटर होगा यहां लिखा नहीं है गई तो वो लाश्ट गाउं है वहाँ पर जाके आप स्टे ले सकते हो तो फाइदा है जाके या फिर कमार से पहले आता है डोडरा वहाँ भी रुख सकते हो अगर डोडरा जारे तो कवार भी जाके या न बाकी यार उस तरफ है वो गाम बगेरा और बाकी इधर यह जो पहाड़े उस तरफ के यह सारे उत्राखंड वाले हैं उदर के जो दूर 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 दिख रहे हैं और वहीं से ही पास में ही उत्राखंड पड़ जाता है और इसके आगे अपना यह जो mountains दिख रहे हैं- peaks इनके साथ इधर से ढोड़रा के आगे से ट्रैक शुरु होता है Ruppin Pass का वहाँ से six km का ट्रैक होता और सांगला के आसपास कहीं पहुंचता है वो तो वो हमें पहुंचाता है चितकुल सांगला के आसपास उस वाली जगा पे तो बहुत सारे लोग सिर्फ उस ट्रैक को करने के लिए आते हैं बहुत जादा लोग आते हैं उस ट्रैक को करने के लिए साथ दिन का साइड ट्रैक ह मुझे लगा था कि यहां पर गाड़ी आती होगी कच्रा उठाने के लिए लेकिन भाई यहां देखिए सारी कांच की बोटले अंदर ही पड़ी है और आग लगा दी है ऐसी प्लास्टिक में ही और बोटले फट गई है तो और यहां पर देखो इतने ज्यादा यहां पर क्यासा लगा फिर बहुत अच्छा लगा फिर वीचे वाला भी बहुत सुझ रहता है गाउं में जाना चाहोगे पहाड दिख रहा है क्यों रोड बहुत खाव है है ना नीचे उतरेंगे फिर नीचे से इतना ही उपर चड़ना पड़ेगा मतलब अगर ऐसा होता ना कि यहा जाते हाटकोटी की तरफ को हाटकोटी था ना ना भी बता नहीं है बूल जाते है तो ऐसे घूमके हम अगर राउंड ट्रिप हो जाना तो बहुत अच्छा लगता है अदर्वाइस यार सेम इस रास्ते से जाना इसी रास्ते से आना 40 किलोमेटर और है अभी ऐसा समझ लो कि एक टिक मारक होता है ना कि कभी यहां भी जाना है बहुत टाइम से सुना था चांसलवास तो वो कर दिया और यह ना शिमला की सबसे उंची चोटी है शिमला का सबसे उंचा पहाड़ है यह शिमला डिस्टिक का और यहां पे ना लोग कैंप बगेरा भी करते है आज गल तो बहुत बढ़िया नजारे क्या खुस हो रहे हैं बंदे यह है लाइफ अभी हम यहां पर आगे जहां पर मंदीर है यह सामने मंदीर है इधर और यहां पर बड़ी अच्छी सी वाइब आ रही है मन कर रहा है कुकिंग करने का लेकिन भूक है नहीं तो यहां पर ठंडी आवा अच्छी हाँ यहां गरम गरम क्योंकि हम बिल्कुल टॉप से थोड़ा नीचे आगे और मुझे उससे ज्यादा सुन्दर लग रहा है यहां पर क्यूंकि यहां पे ना वैली है बहुत प्यारी और यहां पर हवा बहुत कम है आप यहां पर बैठ सकते हो अराम से अपना कैम यहां से रोड रस्ता क्रॉस होता है दूसरी साइड को बहुत सुंदर है क्या व्यू है यार अल्टीमेट बहुत ज्यादा मेज़िदार मैंने खोल दिया अपना किचन क्यूंकि चाय का मूड तो है नहीं ऐसा करते हैं टोमेटो सूप बनाते हैं और सिर्फ और सिर्फ है क्योंकि नजारा इतना तगड़ा है ना पीछे मुझे टाइम लैप्स लेना है देखो टाइम लैप्स लेने में लगेंगे बीस मिनिट तो बीस मिनिट में चाय बन सकती है लेकिन चाय बीने की इच्छा नहीं है मेरी तो मैं एक सूप बनाऊंगा भी चले तो खापी के सिर्फ सूप पिया है भूख है नहीं बाकी अभी देखते है शाम के टाइम खाएंगे कुछ तो यहां पर गंदगी तो कुछ होई नहीं जो एक पेपर था वो मैंने अंदर ही रख लिया जो सिर्फ एक पॉलिथिन था ओनली फूख का वो मैंने अंदर ही रख लिया गाड़ी में और तो लास हुए थे वो डिस्पोजिबन वो भी इस रख है पाउं के बाद की चलो शीवी हटो मेरी सीट से अमा मदेरी खोल के तल आप मेरी जग अचाटो चल पड़े हम लोग आप नीचे की तरफ यहां से चलेंगे रोडू पहले तो यह ओफ रोड कवर करेंगे बहुत खतरनाग रोड है अराम अराम से चलेंगे और उसके बाद रोडू पहुंचते है रोडू में ही जाके डिसाइड करेंगी कि करना क्या है वैसे हमारी प्लैनिंग है कुलू के तरफ निकलने की रोड तीन रोड है तो बताते हैं आपको कौन सा रोड लेते हैं एक तो वही थुनाग वाला थुनाग पोल रो मेर क्या था वो जहां से हम आये थे ना शिमला या वाले रोड से मतलब वहीपर जाके मिल जाते हैं एक तो वह रोड है फिर वह नारकंडा जाएगा एक दो यहां रोडू से हैं डरैक्ट सीधा एट रुडू से पीछे को जाना है मतलब यह इस वाली पाड़ी से पीछे को वह रोड भी हमें पहुंचाएंगे अनी के ग explicable और यह विडियो देखा लेकिन दूही आप ने देखा होगा कितना उठा ऐसा लग रहा था जैसे पूरा पहाड़ी आगया आएगा यह दिरे दिरे यार कच्छा लग रहा है पाहड़ी पहली बार मेरी जिन्दगी में सामने लैंड फ्लाइड हुआ बहुत खुला रोड था यहां पर तो खुला रोड था कोई दिक्कत नहीं है अभी गा तो गाइस अभी हम लोग पहुँचने वाले हैं रोडू मैंने बताया था आपको कि रोडू चलके ही बताएंगे बस रोडू से पहले थोड़ा साइड बेंचर हो गया यह तो यह सामने सामने गिरा ऐसा नहीं है कि हमको पता नहीं लगा साइड में बहुत खुली जगा थी तो इसलिए पैनिक नहीं हो बिल्कुल आराम से इसलिए वीडियो भी बनाई लेकिन जब तक वीडियो बनाई तब तक वह गीर गया बाकी पहाड़ों में इसलिए ध्यान रखे देखो ना बरसात है ना कुछ है फिर भी अगर किसी का ध्यान ना हो और वहां पर गाड़ी ल जा रहे हैं यहां से नारकंडा रोड कौन सा लेंगे यह आपको दिखाते हैं आगे चलके रोड उसे आगे तो अभी मैंने कैमरा लगाया आगे इतने राइवर है ना यहां के लोकल कि आप बताऊ मैं अभी चार-पांच बार कम से कम एक्सडेंट होने से बचा है इसलिए म अधर देखने करीवास तो इनका है ही नहीं जो दोस्त है मेरा उसने पहले बताया था भाई यहां ध्यान से जाना तो कोई भी कहीं से भी किदर भी चला जा सकता है अभी एक अंकल को तो मैंने मैंने का यार अंकल क्या कर रहा है मैं ऐसे गाड़ी सीधी चला रहा है सीधा रोड में आ गया एक दम साइड से उससे पहले एक बंदा और उसने किसी दूसरी गाड़ी वाली को ठोब दिया था थोड़ा-तोड़ा बचा अब क्या होता है कुछ रिकारड या नहीं अब मेट बचार निकली गया थोड़ा सा बचा और यहां रोड भी ठीक है पिछ रोड खराब था तो गड़े से बचने के लिए बचार में बंदे लेफ्ट राइट काड़ी पूरी कुमा देते हैं सिर्फ गड़े से बचने के लिए हद है यार इतनी आसी ड्राइजिन कौन करता है गड़ा रहा है तो सीधा चलो कर दो आगे पिछे तो देखना जूरी है अब यहां से एक राइट रोड जा रहा था इस रोड से भी हम जा सकते थे लेकिन हमें रामपूर वाले रोड पर कहीं अब यहां है हम सिर्मौर बोल रहा हूं यार रोड उसे वापसी वाली साइड में यहां पर अच्छा है यार एक पार्क भी यह देखो कितना सुंदर सुंदर तो गया गोडे की गोबर है अंदर लेकिन ठीक है बैठने को आए आके वहां और रोड भी खुला है अच्छा रोड है और यहां पर खाने पीने के आप्षिन भी है रोड साइड हमने ओर्डर किया मोमो और बर्गर टेस्ट यह ना मोमो ओक्यों मेरको अच्छे तो हमारा ब्रेक हो गया खाने वाला खतम और कुक्कु ने भुट्टा ले लिया है और मेरे पास यह निपू पड़ा होते हैं मैं निपू लगा दिया कम लगा था तो वही आसे खाते पीते चलेंगे अब आराम से आज की जरनी थोड़ी लंबी है अभी छे अठाइस का टा रोड खराब है लेकिन नजारे बहुत अच्छे हैं और उमीद है रोड भी आगे जाके कहीं तो अच्छा हो जाएगा बग की बगवान बरो से तो आर हम लोग हमेना रास्ते से वहां से हमारे थे वहां से था रोड और हमें यह मंदिर दिखा बहुत बड़ा और बहुत शा कोई मूवी का सीन होता ना वैसे लग रहा है तो इस रास्ते में एक टॉप आया भी टॉप में पहुंचे हम बहुत सुंदर है और वह नीचे से पता नहीं कहां से आया कि धर रोड हुए कहां से कहां आगे हम देगो वस नारकंडा रह गया यहां से 22 तो अब अगर हमें कही भी होटल होमस्टे कुछ भी मिलता है तो हम रुक जाएंगे वैसे अभी टाइम तो बता रहा छे से 27 गुड मॉर्निंग दोस्तों तो रात को हम लोग पहुंच गे थे नरकंडा लेट हो गए थे अंधेरा हो गया था वाकी यह देखिए यह कुछ इस वक्त नजारा इस बस बगा उपर की तरफ को है मार्केट उपर की तरफ जाएंगे अभी ब्रेकफास बगेरा करेंगे तो हमने यहां पे रूम लिया था हैपी माउंटेंज में तो काफी बजट में रूम मिल गया 900-1000 की रेंज में लेकिन यहां पे खानावाना नहीं मिला उखाने के लिए हमें उपर जाना बड़ा बजार बाकी फ्रॉपरटी काफी अच्छी थी यह दिखिए यह रहे इनके नंबर बगेर अगर आपको कभी आना हो तो यहां पर कॉंटेक्ट आप कर सकते हो बाकी गाड़ी हमारी रेडी हो रही है पुक और शिभी रेडी है हाँ रेडी हो कुछ स्क्राइब और यह जर्णी हमारी ऐसी चलती रही है अभी काफी लंबी जर्णी है तो बने रहेगा आप लोग अभी यहां से हम जाएंगे जलोडी पास होते हुए जिभी तो अगर कोई अगर यहां आता है शिमला साइड आता है और नारकंडा आता है तो यहां से जो है वहां किसमे अ हां